हेलो जी, तो मैं हूं Indu Dahiya और मैं वीडियोस बनाती हूं Face Yoga, face massage और एंटी एजिंग को लेकर। और आज आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं फोरहेड के बीच में ये जो लाइंस आ जाती हैं या ऐसे करके ये जो लाइंस आ जाती हैं, ऐसे जब आप करते हो तो एक्सप्रेशन लाइंस बन जाती हैं। और कई बार एजिंग, मतलब आप जब थर्टी के हो जाते हो ना, तो थर्टी के बाद भी आपके फोरहेड पर ना ऐसे Wrinkles आने स्टार्ट हो जाते हैं, जिनसे पता लग जाता है कि it's like आप you are growing up, आप बड़े हो रहे हो या आपकी एज हो रही है, ठीक है। बट कुछ साइन है, कुछ एक्सरसाइजेस है जिनकी हेल्प से आप इन साइन को रिड्यूस कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट कर। मसाज होती है उस पर extra virgin coconut oil use करती हूँ, तो मैंने ले लिया है ये ऑयल और इस इसको ना आपने ऐसे स्प्रेड करना है अपने फोरहेड पे। इससे क्या होता है कि जो आपके जो स्टेप्स होते हैं ना वो अच्छे खासे तरीके से होते हैं, अच्छे चलते हैं, ठीक है। अभी आपने स्टार्ट करना है इन तीन फिंगर की हेल्प से और इनसे जो है वो प्रेशर बहुत अच्छा आता है। ऐसे आपने फोरहेड के बीच से ऐसे तीन फिंगर की हेल्प से आपने स्टेप्स को ऐसे ऊपर ऊपर की तरफ लेकर जाना है। कुछ लोग मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछते हैं कि कितने कितने रेपिटेशन करने चाहिए, तो आप ट्वेंटी ट्वेंटी के फाइव रेपिटेशन कर सकते हैं, that is enough. कुल मिला के दस से पंद्रह मिनट की मसाज होगी, ठीक है। अब आपने करना क्या है, अब आपने ऐसे ये वाला जो हुक होता है ना, जैसे मैं हमेशा बताती हूँ मेरा फेवरेट पोज है तो हुक वाला, तो इससे मसाज बहुत अच्छी होती है। तो अब आपने करना क्या है, इसको आपने ऐसे यहाँ पर रखना है और ऐसे लेकर जाना है पीछे की तरफ। इनको हो, ये बोल इनको बोलते हैं टेम्पल्स और यहाँ पर ये आपकी फिनिशिंग लाइन है, ठीक है, इनफ। और अभी आपने करना क्या है, अभी आपने अपनी ये दो फिंगर्स लेनी है और इन दो फिंगर्स की हेल्प से आपने ये ये जो टेम्पल्स होते हैं ना, यहाँ पर आपने ऐसे सर्कुलर मोशन से ऐसे जाना है और पूरे फोरहेड को कवर करना है। ट्रस्ट मी, ये एक्सरसाइजेस बहुत इफेक्टिव हैं, मतलब करके देखना तब पता लगेगा कि मैं इतना क्यों बोलती हूँ इफेक्टिव है।
आपने पूरे के पूरे फोरहेड पर ऐसे दो फिंगर से सर्कल करने हैं और आपका प्रेशर जो जाएगा वो इन फिंगर टिप से आपका प्रेशर जाएगा। ओके, अब नेक्स्ट एक्सरसाइज में आपने करना क्या है, ऐसे ये ऐसे वी बनाना है, ऐसे और ऐसे। आपने ये ऐसे जो आईब्रो होती है आपकी, यहां से ऐसे करना है और ऐसे लेकर जाना है, वी बनाना है और ऐसे टेम्पल्स तक लेकर जाना है। देखिए जब आपका फोरहेड टोन रहेगा, आपकी स्कैल्प, जो स्कैल्प होती है ना, ये जो यहाँ पे हेड मसाज करते हैं हम लोग, ये भी ना एजिंग की वजह से जो आपका फोरहेड है, स्कैल्प है, सब ना लूज होना स्टार्ट हो जाता है। तो अगर आप इसको टाइम टू टाइम मसाज करेंगे तो ये ना टोन रहती है बॉडी और आप यंग दिखते हैं। फाइन। और अब लास्ट में आपने करना है ये आपके जो ऐसे ये जो होता है ना यहाँ पे, ये आईब्रो के बिल्कुल सेंटर में ना ऐसे प्रेशर पॉइंट्स होते हैं, इन प्रेशर पॉइंट्स को आपने ऐसे प्रेस करना है। ये देखिए यहाँ से ये जो ये जो पार्ट होता है आपके फिंगर का, इससे आपने यहाँ पर प्रेस करना है लाइक this. आप सिक्सटी काउंट कर सकते हैं या हंड्रेड काउंट कर सकते हैं। ऐसे आपने बहुत ज्यादा प्रेशर नहीं देना है, बहुत थोड़ा नहीं देना है, इतना देना है जिसको आप सहन कर सकते हैं अच्छे से। फाइन। तो और लास्ट में हमने ऐसे हल्का सा ये वाला स्टेप करना है, just to relax your muscles, ऐसे। तो इन एक्सरसाइज की हेल्प से आप अपने फोरहेड के Wrinkles को रिमूव कर सकते हैं, फोरहेड की Fine Lines को रिमूव कर सकते हैं। एंड अलोंग विद this, हाँ, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताना, इससे मुझे मोटिवेशन भी मिलेगी। और साथ के साथ हाँ, अगर आपको अगर आप किसी टॉपिक पर वीडियो बनवाना चाहते हैं तो आप मुझे मेरे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं डैम श्योर उस पर वीडियो ज़रूर बनाऊंगी। तो मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.